Welcome in Shailesh I T I classes. आप सभी दोस्तों का शैलेश I T I classes में स्वागत है। दोस्तों, new recruitment high court of the judicature at Patna, यानी कि Patna High Court से आपके लिए रिक्रूटमेंट है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे, मैं बताने वाला हूं कि कौन कौन एलिजिबल है और एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सैलरी कितनी होगी और आपको अप्लाई कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप। प्लीज़ जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर ले और इसी तरह के रोज़ डेली जॉब न्यूज़ पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। तो इसमें दोस्तों मैं बता दूं कि रिक्रूटमेंट जो है Patna High Court से निकला है, वो भी स्टेनोग्राफर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन दो हज़ार बाईस के लिए। और सबसे पहले इसमें बात कर लें कि जो इम्पोर्टेंट डेट है, इम्पोर्टेंट डेट क्या रहने वाला है, तो आठ तीन यानी कि आठ मार्च से यह आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है और इसमें लास्ट डेट आपका है उनतीस मार्च, जो कि उस दिन तक आप अप्लाई कर सकते हैं। पेमेंट की बात करें तो पेमेंट आप इकतीस मार्च तक लास्ट पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद से या पे लेवल की इसका दिखा दूँ मैं, तो पे लेवल की बात करें तो ये आपका स्टेनोग्राफर ग्रुप सी में आता है, पे लेवल फोर रहने वाला है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। पे लेवल दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा है। इसमें सैलरी आपकी बात किया जाए तो सैलरी आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये प्लस आपको जो अलाउंस मिलते हैं, जो गवर्नमेंट के तरफ से जो छूट मिलेंगे वो अलग है। तो ये काफ़ी रिक्रूटमेंट बेहतरीन है आपके लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉर्म को फिलअप करें। इसमें मैं बता दूं कि सीट की बात कर लें, सीट कैटेगरी वाइज बात कर लें तो सीट इसमें अनरिजर्व के लिए पचपन है, वोमेन के लिए अठारह है। शेड्यूल कास्ट की बात करें तो इक्कीस है और आठ वोमेन के लिए है। और शेड्यूल एस टी की बात करें तो इसमें आप देख सकते हैं दो सीट है और E B C externally backward class जो कि आपका तेईस है, उसमें फीमेल के लिए नौ वैकेंसी है। बैकवर्ड बी सी क्लास की बात करें यानी कि ओ बी सी की तो पंद्रह है, इसमें फीमेल के लिए पाँच सीट है। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन यानी कि ई डब्ल्यू एस के लिए बात करें तो तेरह है, जिसमें से जिसमें फीमेल के लिए चार सीट है। टोटल वैकेंसी आपका होने वाला है एक सौ उनतीस पे और फीमेल के लिए चौवालीस इसमें सीट रहेगा। तो ये काफ़ी बेहतरीन है अपॉर्चुनिटी और कोर्ट में रहना है आपको, ये बेहतरीन प्लेस है। आपके जो जॉब लोकेशन का है, जो जॉब करना है वो काफ़ी अच्छी है। इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूँ दोस्तों, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख सकते हैं कि सिटीज़न ऑफ the Indian होना चाहिए तो वो अप्लाई कर सकता है, सिटीज़न ऑफ इंडियन। उसके बाद से आते हैं दोस्तों इम्पोर्टेंट बात, आपका मैरिटल जो देख सकते हैं कि इसमें दिया है कि a male candidate who have more than one wife, जिसके जो एक शादी किया है वो लोग इसमें, और फीमेल या मेल हो वो लोग एलिजिबल हैं, जिनका दो शादी हो वो लोग अप्लाई इसमें नहीं करेंगे। फिजिकल फिटनेस इसमें ज़्यादा कंपलसरी नहीं है, आपको मेंटली और हेल्थ फिट होना चाहिए, यानी कि कोई रोग नहीं होना चाहिए और मेंटली सही होना चाहिए। एज लिमिट की बात करूँ तो एक लिमिट काफ़ी अच्छा खासा इसमें दिया है। इसमें एक कंडीशन है कि एक एक दो हज़ार चार के बाद से जिनका डेट ऑफ बर्थ होगा, यानी कि एक एक दो हज़ार पाँच या दो हज़ार छः, वो लोग अठारह वर्ष से कम होंगे तो वो लोग अप्लाई नहीं करेंगे। इसमें अठारह वर्ष मिनिमम मांगा है, तो एक एक दो हज़ार चार के पहले का होना चाहिए, एक हज़ार एक एक दो हज़ार चार के बाद का नहीं होना चाहिए। इसके बाद से एज मैं बता दूं कैटेगरी वाइज, तो इसमें देख सकते हैं कि सैंतीस वर्ष अनरिजर्व कैटेगरी के लिए दिया है और चालीस वर्ष आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए है। अदर बैकवर्ड कास्ट या एक्सट्रीमली बैकवर्ड कास्ट के लिए चालीस वर्ष है। उसके बाद से एस टी के लिए बयालीस है और ई डब्ल्यू एस या E B C B C S C S T के लिए जो हैंडीकैप्ड होंगे उनको फोर्टी सेवन दे रहा है। तो ये काफ़ी अपॉर्चुनिटी बढ़िया है, काफ़ी एज में छूट दिया। उसके बाद से आपका मैं क्वालिफिकेशन, मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें ट्वेल्थ वाले अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ वाले अप्लाई कर सकते हैं, जिनका बारहवीं पास हो गए हैं वो ट्वेल्थ वाले अप्लाई कर सकते हैं। और इंग्लिश टाइपिंग होना चाहिए जिसमें कि स्पीड उनके पास एक डिप्लोमा या आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए जो जिसका मिनिमम ड्यूरेशन है सिक्स मंथ का। अगर आपने कंप्यूटर का कोई कोर्स किया है, आपके पास सर्टिफिकेट है, या I T I वाले जिनके पास एक साल का कंप्यूटर सर्टिफिकेट है या स्टेनोग्राफर का सर्टिफिकेट है, वो लोग इसमें एलिजिबल हैं। तो ये बेस्ट है I T I वालों के लिए। मिनिमम स्पीड आपका अस्सी words per minute in English में होना चाहिए और चालीस word per minute in English typing यानी कि आपका होना चाहिए। मिनिमम में चालीस word per minute in English और मैक्सिमम में आपका अस्सी वर्ड पर मिनट होना चाहिए। उसके बाद से रिजर्वेशन आप देख सकते हैं कि शेड्यूल कास्ट के लिए सोलह परसेंट, शेड्यूल यानी कि एस टी के लिए एक परसेंट और एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास के लिए अट्ठारह परसेंट दे रहा है, बैकवर्ड क्लास के लिए बारह परसेंट, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए दस परसेंट दे रहा है, वुमेन कैंडिडेट के लिए thirty five and physical handicapped के लिए चार परसेंट। उसके बाद से नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बता दूं, मोड ऑफ सिलेक्शन जो होगा, मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो रिटन टेस्ट होगा जो कि multiple choice choice question based objective test रहेंगे, यानी कि चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे जिसमें से एक को सिलेक्ट करना होगा।
और टाइपिंग टेस्ट होगा, English short computer typing test with speed अस्सी वर्ड पर मिनट, तीन सौ वर्ड ओनली आपको दिए जाएंगे। चार मिनट में करने हैं आपको, तो ये काफ़ी चार मिनट में आपको ये रहेगा मिनिमम मैक्सिमम। उसके बाद से देख सकते हैं कि minimum qualifying standard forty percent objective written test और eighty five percent accuracy in English और शॉर्ट हैंड टाइपिंग, नब्बे percent accuracy in English typing और तीस percent in interview. Syllabus and scheme of exam, तो सिलेबस में बता दूं कि आपको इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर का होगा, बेसिक कंप्यूटर साइंस का होगा जो कि तीस मार्क्स का ये होने वाला है आपका इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर से, और बेसिक कंप्यूटर साइंस से बीस मार्क्स का आने वाला है। उसके बाद से एग्जामिनेशन फीस देखते हैं, candidate are required to pay the following. ये तो काफ़ी ज़्यादा, ये सरकार को सोचना चाहिए जो खुद बेरोजगार है, जो खुद रो, रोज़गार के चक्कर में पैसा कमाने के लिए सब कर रहा है, तो उसके लिए तो ये फीस काफ़ी ज़्यादा है। मैं बता दूं कि unreserved B C W S या ई बी सी के लिए एक हज़ार फीस देना पड़ेगा, एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए पाँच सौ रुपया आपको देना पड़ेगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा है, सरकार को एक बार इस पर विचार करना चाहिए। जो भी संस्था ऐसे ज़्यादा फीस लगाती है उसको थोड़ा सा कोई कानून उनके लिए बनाना चाहिए। सेंटर ऑफ एग्जाम तो तीन जगह आपका होने वाला है, देख सकते हैं पटना, मुजफ्फर और पुरैनिया। तो ये आपका एग्ज़ाम सेंटर है। उसके बाद से एग्ज़ाम जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनके लिए इसमें प्रोसीजर दिया है, मैंने पी डी एफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया और ढेर सारे रिक्रूटमेंट का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, उस वीडियो को देख सकते हैं। और रिजल्ट आए हैं उनके भी मैंने वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उसके बाद से दोस्तों आपके लिए इम्पोर्टेंट मैं बता दूं तो देख लेते हैं कि how to apply, apply कर से करना है तो अप्लाई का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप इजीली जाके अप्लाई कर सकते हैं, या तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप यहाँ दिखाया है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके Patna high court dot government dot in पे जाएं, वहाँ पे स्टेनोग्राफर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन दो हज़ार बाईस पे जो कॉलम दिया गया उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से click on the apply apply link click करने के बाद उसके बाद से आपको रजिस्टर्ड पे क्लिक करना है और रजिस्टर्ड पे अपना क्लिक करके आपको ईमेल आईडी और जो आपका फ़ोन नंबर होगा उस पर एस एम एस जाएगा, उसके थ्रू आपका पूरा डिटेल्स डाल के और अप्लाई कर लेना है। तो ये था Patna high court job recruitment का आपका नोटिफिकेशन। इसमें मैं डॉक्यूमेंट बता दूं जो स्कैन आपका लगने वाला है, तो इसमें देख सकते हैं कि आपका पासपोर्ट साइज कलर फोटो होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट होना चाहिए, इंटरमीडिएट का मार्कशीट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ग्रेजुएशन अगर डिग्री है तो आप लगा सकते हैं। उसके बाद से मार्कशीट सर्टिफिकेट उसका भी लगेगा, निवास सर्टिफिकेट आपका लगेगा अगर आप वहाँ के निवासी हैं तो, और उसके बाद से कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा और डोमिसाइल सब last six months in computer course जो आपका देना है, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट जो लास्ट सिक्स मंथ का आपका कंप्यूटर कोर्स आपके पास कंपलसरी होना चाहिए, वो अब इसमें लगेगा। और certificate of English shorthand and English typing from the any recognized institutions, तो वहाँ से आपको लेना होगा। और अदर आप जो भी डॉक्यूमेंट लगाते हैं वो सब स्कैन करके इसमें देना है। जे पी जी आपका होना चाहिए, जे पी ई जी होना चाहिए फॉर्मेट पचास से अस्सी के बी के बीच में होना चाहिए, इसको आप अपलोड कर लेना है। उसके बाद से सभी के लिए इसमें दे रखा है गाइडलाइन, तो आप पीडीएफ को एक बार अप्लाई करने से पहले ज़रूर देख लें और अप्लाई करें। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है आप लोगों के लिए। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट रिक्रूटमेंट में। डेली जॉब अपडेट के लिए आप चैनल से जुड़े, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और लाइक करना ना भूलें वीडियो को। उसके बाद से आप टेलीग्राम लिंक से जुड़ सकते हैं फास्ट न्यूज़ पाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।